नमस्कार देव वूमी देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ आशीज प्रमोद गोसवामी जन आशीरिवाद रैली में मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने एक बड़ा बयान दिया उन्होंने कहा कि उत्राखंड को गिले 10 साल में देश का नंबर वन राजी बनाय जाएगा भाजपा सरकार उत्राखंड को आदर शुराज बनाने के लिए प्रतिबद्ध है इस दोरान उन्होंने कॉंग्रेस पर भी तंज कसा सिमधामी ने कहा कि जो रोजगार गारंटी कार्ट की बात कर रहते वो खुद बेरोजगार हो गए मसूरी बिदानसवा श्वे पर जाते हैं अब सरकारी मौटरिया चौपी सजार है पूरे प्रदेश के अंदर हमने उसको सर्थ कर दिया है अभी तोचा रजार और बढ़ गए हूँ लेकिन हमारे आपक धिरोजगारों की संक्या है लगवर दी एक लाग दू लाग से की जादा तहीं लाग है तो हमने कहा है कि जितने हमारे धिरोजगार भाई हैं उन सभी को ह पानक मत्ता गुर्द्वारे पहुंचे जहां और राजिपाल अगुरमीत सिंग भी सियम के साथ रहे हैं उश्करधामी ने दर्शन करते हुए गुर्द्वारे में सेवा भी की साथी जाड़ों लगा कर साफसफाई के प्रतिसंदेश भी सियम ने दिया सियम ने मत्तर टेक के निकबाद राजिपाल संग लंगर भी खाया तो उत्राखंड में आम आदमी पार्टी ने तिरंगा यात्रा निकाले इस दोरान सियम के जिवाल ने बेरुजगारी, बिजली, पानी और अन्यमुद्दों को लेकर बीजेपी पर करारा हमला बोला साथी उत्राखंड की जुनता से कई बड़े वादे भी किया आई आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में आपकी ललकार पहाड में बनेगी सरकार, पहाड में आएगी नौकरियों की बहार, 21 सालों की दुरदशा 21 महीने में करेंगे ठीक उत्राखंड में अगले साल विधान सभा के चिनाव होने हैं, जहाँ बीजेपी हर दाओं पीच लगा रही है, वहीं पहली बार पहाड के इस धंगल में आम आदमी पार्टी भी कूद गई है दिल्ले के सीम और आम आदमी पार्टी के संयोजग केजरिवाल उत्तराखंड के हलदवानी पहुँचे जहां से पार्टी ने बड़ ही दमखंड के साथ तिरंगा यात्रा निकाल कर उत्तराखंड में अपनी उपस्तिती दर्ज कराई इस दोरान हजारों के संख्या में आप कारिकरता भी शामिल हुए जहां से चिनावे बिगल फूका गया इसके साथ उन्होंने उत्तराखंड चिनाओं को लेकर कई बड़े अलान किये अर्विन केजरिवाल ने कहा कि उत्तराखंड के बने हुए 21 साल हो गये हैं इन 21 सालों में इन पार्टियों न उत्तराखंड के दुरदर्शा कर दी है नदियां लूट ली पहार लूट ली है उत्तराखंड को बने हुए 21 साल हो गये इन 21 सालों में इन पार्टियों ने इन नेताओं ने उत्राखंड की दुर्दशा करने में कोई कसर नी छोड़ी नदियां लूट ली, पहाड लूट लिये, जंगल लूट लिये, जो मिला वो ही लूट लिया हैं लोगों ने इन 21 सालों की दुर्दशा को 21 महीनों में ठीक करने का हम लोग प्लैन बना रहे हैं केजरिवाल किस तरंगा यात्रा को देख कर अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले विधान सभाचिनाओ की लड़ाई बीजेपी या कॉंग्रेस के आसान नहीं होने वाली है क्योंकि आप उत्तरा खंड के 70 सीटों पर पूरी ताकत के साथ उतर रही है केजरिवाल ने अपने पुराने वादे को दुहराते वे कहा है कि हाँ सरकार बनने पर 300 यूनिट बिजली मुफ्त देंगे पुराने बिल माफ करेंगे 24 घंटे बिजली देंगे किसान बिजली के बिलों से परेशान है पुराने अनाप्षन आप बिलों से परेशान है तो हमने कहा कि जैसे दिल्ली में करके दिखाया दिल्ली में आज लगबग 73 परतीशत लोगों को मुफ्त बिजली मिलती है हमने करके दिखाया हम ध्यूटे वादे नहीं करते ऐसे ही उत्राखंड में आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो 300 यूनिट बिजली मुफ्त देंगे पुराने बिजली के बिल माफ करेंगे किसानों को मुफ्त बिजली देंगे और 24 घंटे ऐसा नहीं कि बही irresponsible statement है कोई काईगा मुफ्त बिजली देंगे तो बिजली नहीं आएगी 24 घंटे बिजली आएगी और मुफ्त बिजली आएगी इसके साथ ही केज़िवाल ने कहाएक उत्राखंड में इवाओं को रोजगार के आवसर नहीं मिल रहे यहां के इवाओं में गजब की एंरजी है लेकिन पिछले किस सालों में इन पार्टियों ने इवाओं के दुर्द शा कर दी है ऐसे में इवाओं को घर और गाऊ छोड़ कर पाहर जाना पड़ा है यहां के सबसे बड़ी समस्या पलायन बन गया है उत्राखंड एक तरह से पलायन प्रदेश बन गया हर युवा को रोजगार चाहिए यह हो सकता है इसके लिए अच्छे नियत वाली सरकार चाहिए हम छे महीने में एक लाख नौकरिया देंगे जब तक युवा को नौकरिय नहीं मिल जाती तब तक उस परिवार के एक युव को 5,000 पे हर महीने भत्ता दिया जाएगा आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो उत्राखंड के हर बेरोजगार युवा के लिए रोजगार मुहया कराये जाएगा यह पहली घोशना है दूसरी घोशना जब तक उस बेरोजगार युवा को रोजगार नहीं मिल जाता हर परिवार से एक युवा को पांच हजार रुपे महीना दिया जाएगा जब तक उसके लिए रोजगार मुहाया नहीं करा किया जाता है पिछले महीने उन्होंने तराखंड को आध्यात्मिक राजधानी बनाने के साथ करनल कोठियाल को मुख्यमंत्री पत का चेहरा घोशित कि बीच कर रही है ऐसे में देखना होगा कि पहाल का राजा कौन बनेगा बेरो रिपोर्ट न्यूज वन इंडिया आम आदवी पार्टी के संयोंजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ले हल्दवानी में बेरोजगारों को लेकर बड़ी घोशनाएं की परिशनाथी उत्राकल सरकार पहले से उन शेत्रों में काम कर रही है जिसकी वो घोशना कर रहे हैं कि लिए लेकिन जितनी करेंगे धॉट करेंगे जैसे हमने कहा है कि हमेरे नौजबान भाइए है वह केवाग नौजबान आप नोजबान है वो रोजगाह माँते हैं जरजबा जाते हैं परिशान होते हैं मुक्रमाइब के जिर्वाल के दौरे को लेकर कॉंग्रेस और बीजेपी ने तंच करता है बीजेपी का कहना है कि चुनाव को चलते सियम के जिर्वाल का ये निजी दोरा है और भारती और जौनता पार्टी अपने आप में बहुत बड़ी पार्टी है और आम आदमी पार्टी राजमी दूसरे दलो के लोगों को अपने पक्ष में करने का काम कर रही है तो महीं प्रधाल मंतरी मोदी के नित्वत में बीजेपी बिश्व की सबसे बड़ी पार्टी बन गहें तो महीं कॉंग्रेस ने निशान साध्यते वे कहा कि आम आदमी पार्टी जनता का ध्यान भटकाने का काम कर रही है कि अध्यान चुनावी वर्ड्स है 2022 यानि की परवरी में चुनाव हो जाएंगे कुछी महिने रहे गए और घोषणाओं का दोड़ चलना है घोषणाओं का मौसम चल रहा है कोई भी पार्टी हो तो वह और जो घोषणाओं से सावधान रहना चाहिए कि को पूर में भी आपने देखा पूर वर्ती जो सरकार हमारी घोषणाओं का अंबार लगाया था पूरी पूरानी घोषणाओं अम्पार फिर से लगाना सुन ह Sana फिर से लिख दिल्ली सरकार को सी वान एक सेसा है कि अपना उनका पार्टी का पिर्दान निबाते लो दोरा है आप तो चुनाओं यहां से लोग लड़ा रहे हैं आप पार्टी यहां पर प्रट्व भाग करें तो यह दोरे चलते रहे हैं कि भाजपा का तो हमारा स्ट्रक्चर ही हमारी तो सब्धार है 19 करोड का दल जिसकी सदेशता 19 करोड होगी और जिसके लेतत में मानी मोदी जी हो मानी अमिसा जी हो मानी निड़ा जी हो तो इतना बड़ा संगटन हो और बहुती कर्टबनिस्ट कर्टब फरैंड जिसके कारिकरता हो वो निर्भीकता से कारिकरता है तो केदारनाथ धाम की बुकिंग अगले 12 दिनों के लिए पूरी हो चुकी है और अब तक शुरुधालों को करीब 10,000 पास जारी भी के जा चुके वहीं बादरिनाथ की यातरा के लिए भी 4,830 पास के बुकिंग पूरी हो चुकी है उदर डोईवाला के रायपुर स्थित काटल गाउं में इन दिनों बरसात के चलते ग्रामीडों को परशानियों का सामना करना पड़ रहा है पुल और सडक का नेमार नहीं होने से लोगों को खासी दिक्कते हो रही है कई सालों से लोग शाशन प्रश्वासन से पुल की मांग कर रहे हैं जो अब तक पूरी नहीं हो पाई है वहीं बच्चों को स्कूल जाने के लिए विजने अंगलों के बीच से गुजरना पड़ता है जिससे उनकी जान का खत्रा रहता है हमारे रोल की बहुत दिक्कत है जैसे आने जाने के लिए जैसे बड़सात के टाइम ना पूल पाल कुछ नहीं है अब फिलाल यहां पर अब इह रासता है यहां जाने का कल पर सहों कुछ नहीं करता बच्यों का स्वच था बच्चों का स्कूल भी बहुत अपर है धारकोट जैसे कि इस तीन चार का पैदल जाते हैं जाने गले रोड की बोड़ी हो जो जाने जाने के लिए रोड कारी के अड़ी होगा। जवस्ता तो दिनी एजी और बड़त्यान नहीं खाद रहाम। परस्ता जादिया कोई फसल पाद बोनों इमा बड़ी दिक्कत हो जाना कोखी सामान लिजाना की लिहोना की या बहुत ज्यादे दिक्कत हो जाना जनी कोई अधरक लगा ले कोई जनी फ्रांस बीन बोया ले जनी मेर्ची बोया ले लगा ले तोड़ना ले जाना की बहुत की सुविता कुछ निया रस्ता की यहो कि जंगल जाड को रस्ता पाणे से सारों रस्ता बहे जाना माँ सरकार की तरफ से कुछ मदद मिल जाओ और हमारी पुदिया लग जाओन हमारे रास्तों मन जाओ तो हम जो भी परियार यहां रहना हम लोग को कुछ सुभिता तो रुड़की की करते हैं तो रुड़की में कॉंग्रेज की परिवर्तन यात्रा के पहले दिन का समापन बियसम इंटर कॉलेज में हुआ जहां प्रभारी देवेंदरियादों ने जनसभा को संभोधित किया और इस दरान उन्होंने कहा कि यात्रा जहां भी गई वहाँ जनतासिया टूट प्यार और समर्थन मिला और प्रदेश ने तो तेग जुठो कर कॉंग्रेज की सरकार लाने का काम करेगा वही उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपि सरकार पूरी तरह से फेल साबित हुई है और जब सरकार को जाने का खत्रा होता है तो समाज जाती और धर्म के नाम पा लोगों को बाटती है वहीं कॉंग्रेस पार्टी सभी को साथ लेकर चलने वाली एक पार्टी है अज भाजपा हमारी पार्टी के प्रा रोग लगा रही है तेखिए राज कुमार जी आये भाजपा पर मुंहिल के निवासी दे भाजपा ने टिकर नहीं दिया और मानने एहरी स्रावजीन ने टिकर दिया हमें, अब इस दूरा अपने बाज़ने में चलेंगे, जो आज भाजबा वाले ये कह रहे हैं कि हमने एक मिकिट गेर दिया, एक मिकिट गेर दिया, ऐसे अत्रा पूरी तरह सफल दही, क्योंकि इसमें हमारे प्रदेश तरके सभी बड़े नेता मौजूद रहे, और उन्होंने अपनी अपनी बातें कॉंग्रेस की योजनाएं, और भाजबा की विफलताओं के बारे में विस्तार से जनता को बताया, और आशा ये है, कि पब्लीक जो है, इस वक्त हताश बैठी है, तो हताशा में अगर उसे कहीं आशा की किरेंड नजर आती है, तो वो उस बात को तवज्ज़ है. अब बात रिशिकेश की करते हैं, तो रिशिकेश की रायवाला थाना पुलीस ने स्मैक के साथ दो तसकरों को गिरपतार किया, फिलाल पुलीस ने मुकदमा दर्जकर आगे की कारवाई शुरू कर दी है, वही थाना अध्यक्ष भूवन चौन्द पुजारा ने बताया, कि मुकबिर की सुचना पर पुलीस ने चुकेंगा वियान चलाकर दो तसकरों को गिरपतार किया, उधन नरेंदर नगर तहसील में पैतालिस वे कुंजा पुरी परेटन विकास मेले की तैयारियां शुरू हो गई है, कृश्वी मंत्री और शेत्रिय बिधायक सुबोध उन्य के साथ जिलादिकारी इवा आशुष स्रिवास्तों की मवजूद्गी में वैठक की गई, एस दोरान विधायक ने सभी को आश्वस्त किया कि मेले के भब आयोजन में पैसे की कमी आड़े नहीं आएगी, साथी मेले को भब रूप देने और सुवेवस्तिक धंग से चलाने के लिए कई समयत्यों का गठन किया गया है इसके लावार केंद्रिय मंत्री और कहीं नेताओं ने सिर्कत इस मेले में की और साथ आज के मंत्रियों ने तमाम बाहर विजांता बाच्चों में बस्दक्चों इस मेले कुष्वाद करने का 2300 फिट के उचाई पर है कुझ्जापूरी मंदिर जो नरदन नगर के उचाई शिकर पर विराजमान है यहाँ पर साल बार लाखू अज़ो सरदालू मा से मन्नते मांगने आते हैं और का जाता है कि यहाँ पर मा का घृतर का भाग वक्ष का भाग कुछ भाग गिरा था और इसलिए मा कुंजापुरी बहुत दयालू अपने भक्तों पर होती है और जो सच्चे मन से जाता है उसके मनते वहाँ पर पूरी होती है यह कावन सिद पेठों में कुंजापुरी मंदिर एक माना जाता है और यहाँ पर हर बर्स नवरात्रों में नरंदनगर में बड़ा म मेला अउजित किया जाता है साथ दिनों का यह मेला यहाँ पर साथ अक्टूबर से तेरा अक्टूबर तक इस बक्त चलेगा और यहाँ पर जो है बैठक जिला इदिकारी और जो परदेश के किर्शी मंतरी उद्यान मंतरी और छेतर के विदायक हैं सुबू दुनियाल यहा बड़ा भब्या इसका आउजिन किया जाएगा अब मैं वाचसपती रयाल नेरेंदर नगर इस खबर के साथ इस बुलेटर में फिला लेता ही नमस्कार